नमस्कार, मैं हूँ पी.के.Sir, उपस्थित हूँ Pradyot Gurukul यूट्यूब चैनल में। आपकी सफलता हेतु प्रतिबद्ध संस्थान Pradyot Gurukul आज UPTET, सुपर टेट, रीट की परीक्षाओं से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण एकादशी के साथ उपस्थित हूँ आप सबके मध्य। प्रश्न एकादशी में यह एकादशी की तेईसवीं श्रृंखला है जो सामान्य हिंदी के लिए है। यह श्रृंखला ग्यारह प्रश्नों से बनाकर तैयार की गई है जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आज का प्रश्न एकादशी का टॉपिक है सर्वनाम। यह टॉपिक उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा, शिक्षक पात्रता परीक्षा एवं शिक्षक भर्ती परीक्षा, रीट परीक्षा एवं अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिन परीक्षाओं में सामान्य हिंदी या हिंदी भाषा के प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए बात करते हैं प्रश्न एकादशी तेईस पर। आज की एकादशी का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, वह विकारी शब्द जो किसी भी संज्ञा के बदले में आता है। वह विकारी शब्द जो किसी भी संज्ञा के बदले में आता है, क्रिया, विशेषण, सर्वनाम या नाम। चार विकल्प दिए गए हैं, आपको इनमें से ढूंढना है। वह विकारी शब्द जो किसी भी संज्ञा के बदले में आता है उसे कहते हैं सर्वनाम। अर्थात पहले प्रश्न का सी विकल्प सही है। आइए बात करते हैं सर्वनाम है क्या, थोड़ा सा समझते हैं सर्वनाम क्या है। सर्वनाम जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, जैसा कि नाम से ही दिखाई दे रहा है, सर्वनाम सबका नाम, अर्थात जो नाम सबके नामों के बदले में प्रयुक्त हों उन्हें सर्वनाम कहते हैं। इन्हें सर्वसंज्ञा या संज्ञा प्रतिनिधि भी कहा जाता है। सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्दों की पुनरुक्ति को दूर करने के लिए उनके स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं और सभी नामों के बदले में प्रयुक्त होने के कारण इन्हें सर्वनाम कहा जाता है। तो पहले प्रश्न का विकल्प सी सही है। वह विकारी शब्द जो किसी भी संज्ञा के बदले में आता है उसे सर्वनाम कहते हैं। इसमें एक शब्द आया है विकारी शब्द, उसे भी समझ लेते हैं। विकारी शब्द का मतलब होता है ऐसे शब्द जिन शब्दों में परिवर्तन हो, जो शब्द अपने रूप को बदलने उन्हें विकारी शब्द कहते हैं, और जिन शब्दों में किसी भी प्रकार का परिवर्तन न हो उन्हें अविकारी या अव्यय शब्द भी कहते हैं। अन्य विकल्पों पर भी बात कर लेते हैं। पहला विकल्प दिया है क्रिया, अर्थात ऐसे शब्द जो किसी कार्य के कराने का बोध कराएं उन्हें क्रिया कहते हैं। कार्य का जिनसे होना पाया जाता है उन्हें क्रिया कहते हैं। जो शब्द किसी की विशेषता बताते हैं, किसी ऐसे शब्द की विशेषता बताते हैं उन्हें उन शब्दों को विशेषण कहते हैं, विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं और नाम शब्द का अर्थ होता है संज्ञा, अर्थात किसी भी वस्तु, पदार्थ, भाव, स्थान आदि के नाम का जो बोध कराते हैं, उन्हें कहते हैं नाम या संज्ञा। तो पहले प्रश्न का सी विकल्प सही है। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, हिंदी में कुल सर्वनाम हैं। चार विकल्प दिए गए हैं। पहले विकल्प में छः, ग्यारह, तीन या अनगिनत। छः, ग्यारह, तीन या अनगिनत। तो हिंदी में कुल सर्वनाम ग्यारह हैं, अर्थात हिंदी में सर्वनामों की कुल संख्या ग्यारह मानी गई है। ये ग्यारह सर्वनाम कौन-कौन से हैं? पहला सर्वनाम है ग्यारह सर्वनामों में पहला है मैं, मैं पहला सर्वनाम है। तू दूसरा, तीसरा आप, उसके बाद है यह, वह, यह, वह, जो, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, कौन और क्या। ये ग्यारह सर्वनाम हिंदी के मूल सर्वनाम माने गए हैं। कौन, क्या, इस तरह से ये ग्यारह सर्वनाम हैं जो हिंदी के मूल सर्वनाम हैं। मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। तो दूसरे प्रश्न का विकल्प बी सही है। दूसरे प्रश्न का विकल्प बी सही है, अर्थात हिंदी में कुल सर्वनामों की संख्या ग्यारह है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न देखते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है, परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण श्रृंखला। पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद हैं पाँच, दो, तीन या सात। तो पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद कितने हैं? तीन। कौन कौन से पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद हैं, आइए बात कर लेते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। जिनके माध्यम से यह व्यक्त हो कि बात कहने वाला या लिखने वाला कोई व्यक्ति है, तो ऐसे पुरुषवाचक सर्वनाम उत्तम पुरुष में आते हैं, अर्थात वक्ता और लेखक उत्तम पुरुष में, मध्यम पुरुष में श्रोता या पाठक आते हैं और अन्य पुरुष में इन सबको छोड़कर बाकी आते हैं। मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष इन दो को प्रधान पुरुष माना गया है, जबकि अन्य पुरुष को अप्रधान पुरुष भी माना गया है।
उत्तम पुरुष सर्वनाम में मैं और हम प्रमुख रूप से आते हैं और मध्यम पुरुष में तू, तुम, आप आदर सूचक शब्द के रूप में भी आता है। इस प्रकार से पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद हुए तीन। प्रश्न संख्या तीन का उत्तर सी सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के भेद हैं। प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के भेद पूछे गए हैं। अभी इससे ऊपर प्रश्न में पूछा गया था कि मूल सर्वनाम कितने हैं? ग्यारह है। प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के भेद कितने हैं? विकल्प ए, अर्थात छह। यदि इस तरह का प्रश्न आता है कि मूल सर्वनाम कितने हैं तो ग्यारह करने हैं और प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के भेद पूछे जाएं तो छह करने हैं। दोनों में अंतर है। ये प्रयोग के आधार पर भेद हैं और वो मूल सर्वनाम ग्यारह हैं। तो प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के छह भेद हैं। कौन-कौन से छह भेद हैं इन पर भी बात कर लेते हैं। पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक। ये छह भेद प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के किए गए हैं। अर्थात प्रश्न संख्या चार का विकल्प ए सही है। प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के भेद हैं छह। अगला प्रश्न देखते हैं। यूट्यूब चैनल यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाला बटन भी दबा दें, जिससे कि अगली वीडियो जो बहुत ही महत्वपूर्ण होगी आपके लिए समय से आपको मिल सके। अगला प्रश्न देखते हैं। निजवाचक सर्वनाम है। निजवाचक सर्वनाम है मैं, तू, आप, वह। निजवाचक सर्वनाम पूछा गया है तो निजवाचक सर्वनाम पहले तो हम ये जान लें कि निजवाचक सर्वनाम होता क्या है। जो सर्वनाम शब्द अपनी ओर संकेत करे वह निजवाचक सर्वनाम कहलाता है। अर्थात जो स्वयं के लिए प्रयुक्त होता है उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे आप, यदि आप शब्द अपने लिए प्रयुक्त होता है तो वह होता है निजवाचक सर्वनाम, और यदि आप शब्द किसी दूसरे के लिए आदर सूचक शब्द के रूप में प्रयुक्त होता है तो वहाँ पर आप होता है मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। तो इस प्रश्न का विकल्प सी सही है, निजवाचक सर्वनाम है आप। निजवाचक सर्वनाम कौन सा है? आप। अर्थात पांचवें प्रश्न का सी विकल्प सही है। पांचवें प्रश्न का सी विकल्प सही है। अन्य विकल्पों पर भी बात कर लें। मैं उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम है, तू मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम है, वह वह भी निश्चयवाचक सर्वनाम है जो दूरवर्ती वस्तुओं के लिए आता है। पांचवें प्रश्न का सी विकल्प सही है। देखते हैं अगला प्रश्न। छठा प्रश्न, कोई है। कोई है। कोई किस प्रकार का सर्वनाम है? कोई को पूछा गया है, कैसा सर्वनाम है कोई? प्रश्नवाचक नहीं। अनिश्चयवाचक हाँ। निश्चयवाचक नहीं। संबंधवाचक नहीं। कोई सर्वनाम अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं? जिस सर्वनाम से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध न हो, उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। इसके पुनः दो भेद हैं, प्राणबोधक कोई और वस्तुबोधक कुछ। अर्थात वस्तुओं का बोध कराने के लिए कुछ का प्रयोग होता है और प्राणियों का बोध कराने के लिए कोई का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर कोई पूछा गया है, कोई है, कैसा? अनिश्चयवाचक। कोई आया, कोई हंस रहा है, कोई रो रहा है, कोई जा रहा है, कोई खा रहा है, इससे पता नहीं चलता कि कौन है, अर्थात अनिश्चितता है। जब अनिश्चितता होगी तो वहाँ पर अनिश्चयवाचक सर्वनाम होगा। अन्य विकल्पों पर बात की जाए तो पहला विकल्प प्रश्नवाचक दिया है। जिस सर्वनाम से प्रश्न का बोध होता है उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। निश्चयवाचक, जिस सर्वनाम से किसी वस्तु की निश्चितता का बोध होता है, पास या दूर की वस्तु हो और वो निश्चितता का बोध कराए तो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। और संबंधवाचक सर्वनाम जो होता है वह है वाक्य के अंदर परस्पर संबंध प्रकट करने वाला सर्वनाम होता है। छठे प्रश्न का बी विकल्प सही है। बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न है, श्रोता के लिए किस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है? अभी थोड़ी देर पहले एक प्रश्न पर बात की थी कि पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। तो उत्तम पुरुष में वक्ता आता है, मध्यम पुरुष में श्रोता आता है। इस प्रकार से सातवें प्रश्न का उत्तर सही हुआ मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, अर्थात बी विकल्प सही है। श्रोता के लिए किस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है? मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम का। उत्तम पुरुषवाचक में मैं और हम आता है। अन्य पुरुषवाचक में वक्ता और श्रोता को छोड़कर जिसके संबंध में कोई बात कही जाए उसे अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम में रखा जाता है। इस प्रकार सातवें प्रश्न का विकल्प बी सही है। एकादशी श्रृंखला आपके प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला है, जिसमें हम किसी भी टॉपिक से संबंधित 11 महत्वपूर्ण प्रश्न जिनके व्याख्यात्मक हल आपके सामने प्रस्तुत करते हैं। देखते हैं अगला प्रश्न, आठवां। मैं यह काम आप कर लूँगा, यह काम मैं आप कर लूँगा, वाक्य में आप है, अर्थात इस वाक्य में यह पूछा गया है कि आप क्या है। मैं यह काम आप कर लूँगा, यह काम मैं आप कर लूँगा, वाक्य में आप क्या है? संबंधवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम या पुरुषवाचक सर्वनाम। तो इसमें पूछा गया है कि आप शब्द कैसा सर्वनाम है? तो मैं यह काम आप कर लूँगा, यह काम मैं आप कर लूँगा, यह अपने लिए आप शब्द का प्रयोग यहाँ किया गया है, अर्थात आठवें प्रश्न का बी विकल्प सही है। संबंधवाचक जहाँ संबंध का बोध कराया जाता है, निश्चयवाचक जहाँ निश्चितता का बोध होता है, और पुरुषवाचक जहाँ पुरुष के संबंध में चर्चा की जाती है उस सर्वनाम को कहते हैं। तो आठवें प्रश्न का विकल्प बी सही है, यह काम मैं आप कर लूँगा, वाक्य में आप निजवाचक सर्वनाम के रूप में प्रयुक्त हुआ है। देखते हैं अगला प्रश्न। ये श्रृंखला आपको दी जा रही है P.K.Sir के द्वारा, जिन्होंने UP Top किया है, और यदि आपको संपर्क करना है तो मोबाइल नंबर दिया हुआ है सतानवे अट्ठावन तैंतालीस अट्ठाईस सतासी, इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। देखते हैं अपनी इसी श्रृंखला का नौवां प्रश्न। सर्वनाम में कारक होते हैं, सर्वनाम में कारक होते हैं आठ, छः, सात या पाँच। तो सर्वनाम में सात कारक होते हैं, सर्वनाम में सात कारक होते हैं। एक कारक सर्वनाम में नहीं होता है, संबोधन कारक, अर्थात किसी भी सर्वनाम का संबोधन नहीं होता है, इसलिए सर्वनाम में कारकों की संख्या सात मानी गई है। तो आपके प्रश्न नौ का सी विकल्प सही है, नौवें प्रश्न का विकल्प सी सही है, सर्वनाम में कारकों की संख्या सात, बाकी विकल्प गलत हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दसवां प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सर्वनाम का रूपांतर किस दृष्टि से नहीं होता? सर्वनाम का रूपांतर अर्थात बदलना किस दृष्टि से नहीं होता? लिंग भेद, पुरुष, वचन या कारक। तो इसका उत्तर है, दसवें प्रश्न का उत्तर है लिंग भेद। सर्वनाम का रूपांतर लिंग भेद के कारण नहीं होता। पुरुष, वचन और कारक की दृष्टि से सर्वनाम में परिवर्तन होता है, रूपांतर होता है, लेकिन लिंग के कारण सर्वनाम में रूपांतर नहीं होता है। दसवें प्रश्न का विकल्प ए सही है। देखते हैं प्रश्नावली का। प्रश्नावली जो आपको ग्यारह प्रश्नों से संबंधित हिंदी भाषा या सामान्य हिंदी से संबंधित एकादशी दी गई है। यह तेईसवीं एकादशी है। इसका अंतिम प्रश्न है, संयुक्त सर्वनाम नामक सर्वनाम का उल्लेख किया है doctor Prithvinath, doctor Bholanath Tiwari, doctor Hardev Bahri, doctor Diemschitz. तो संयुक्त सर्वनाम नामक सर्वनाम का उल्लेख भोलानाथ तिवारी ने नहीं किया है, पृथ्वीनाथ पांडे जी ने भी नहीं किया है, डॉक्टर हरदेव बाहरी जी ने भी नहीं किया है। संयुक्त सर्वनाम नामक सर्वनाम का उल्लेख डॉक्टर दीमसित्स जी ने किया है। डॉक्टर दीमसित्स रूस में हिंदी वैयाकरण हैं और इन्होंने एक अन्य भेद, छह भेदों के अतिरिक्त एक अन्य भेद का भी उल्लेख किया है, जिसे इन्होंने संयुक्त सर्वनाम नाम दिया है और कहा है संयुक्त सर्वनाम पृथक श्रेणी के सर्वनाम हैं। सर्वनाम के सब भेदों से इनकी भिन्नता इसलिए मानी गई है क्योंकि उनमें एक शब्द नहीं बल्कि एक से अधिक शब्द होते हैं। संयुक्त सर्वनाम स्वतंत्र रूप से या संज्ञा शब्दों के साथ ही प्रयुक्त होते हैं। इस प्रकार के सर्वनाम के उन्होंने उदाहरण भी दिए हैं, जैसे जो कोई, हर कोई, कोई और आदि। इस प्रकार प्रश्न संख्या ग्यारह का डी विकल्प सही है। संयुक्त सर्वनाम नामक सर्वनाम का उल्लेख डॉक्टर दीमसित्स जी ने किया है। आज की प्रश्नावली यहीं पूर्ण होती है। आपको प्रश्नावली कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाला बटन ज़रूर दबा दें। यदि आपको प्रश्नावली उपयोगी लगती है, प्रश्न एकादशी आपको महत्वपूर्ण लगी है, तो अपने सहपाठी मित्रों के साथ भी शेयर करें। आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। राधे राधे।